नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप देखेंगे एक Application Form आपको दिखाई पड़ रहा होगा। इस Application Form को आपने किस प्रकार से भरना है, इस भर्ती से संबंधित जानकारी लेने के लिए आपको चैनल पर एक वीडियो मिल जाएगी, जो कि हेडक्वार्टर दक्षिण भारत एरिया आइसलैंड ग्राउंड चेन्नई के द्वारा वैकेंसीज का ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसमें एलडीसी की वैकेंसी थी और एमटीएस मैसेंजर की वैकेंसी थी, एमटीएस माली की वैकेंसी थी और कुक की वैकेंसी थी। कुल 12 वैकेंसीज के लिए ये नोटिफिकेशन था हेडक्वार्टर दक्षिण भारत एरिया आइसलैंड ग्राउंड चेन्नई के द्वारा। इस भर्ती के लिए आपने अपना Application Form किस प्रकार से भरना, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें, ताकि आपको इस प्रकार के भर्तियों के और Application Form आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको मिलते रहें। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि ये जो बॉक्स बना, इस बॉक्स के ऊपर आपने अपना पासपोर्ट आकार का फोटोग्राफ जो है वो अटैच, अटैच करना है, पेस्ट करना है और उसको किसी भी गजेटेड ऑफिसर से ज़रूर अटैच का आपने करवाना है। इस कॉलम में आप लिखेंगे पोस्ट अप्लाइड फॉर, जिस पोस्ट के लिए आपने आवेदन करना है, चाहे आप एलडीसी के लिए करें या एमटीएस मैसेंजर के लिए करें, किसी एक पोस्ट का नाम आप यहाँ लिखेंगे जिस पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं। यदि आप सभी पोस्टों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो सभी के लिए आपने अलग-अलग आवेदन फार्म भरना होगा। एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जो एग्जामिनेशन सेंटर है इस भर्ती के लिए वो हेडक्वार्टर दक्षिण भारत एरिया आइसलैंड ग्राउंड चेन्नई ही इस भर्ती का जो एग्जामिनेशन सेंटर है चेन्नई में इसका रहेगा। अब आगे पॉइंट नंबर 2 के ऊपर कैंडिडेट ने अपना फुल नेम लिखना है, जो कि ब्लॉक लेटर यानी कि कैपिटल लेटर में इस प्रकार से आप लिखेंगे, यहाँ कैपिटल लेटर में। फादर का नाम लिखेंगे पॉइंट नंबर 3 के ऊपर। डेट ऑफ बर्थ आप लिखेंगे, जिसमें D D M M Y में आप अपना डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे। नाम, पिताजी का नाम और डेट ऑफ बर्थ आप वही लिखेंगे जो आपके 10वीं कक्षा की डी एम सी में लिखा गया है, यानी कि डिटेल मार्क्स कार्ड में जो आपके नाम है, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है और पिताजी का नाम है, आप वही यहाँ लिखेंगे। Age as on closing date को, इस क्लोजिंग, इस भर्ती की जो आखिरी तारीख है उसको आप कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन के हैं वो सारी डिटेल आप इन कॉलम में ज़रूर लिखेंगे। जेंडर में यदि आप फीमेल हैं तो फीमेल पर टिक करेंगे, मेल हैं तो मेल के आगे टिक करेंगे। और मैरिटल स्टेटस में मैरिड अनमैरिड के आगे, यदि आप मैरिड हैं तो मैरिड के आगे टिक करेंगे, अनमैरिड हैं तो अनमैरिड के आगे, ऐसे इस प्रकार से टिक कर देंगे। Are you citizen of India, यदि आप इंडिया के रहने वाले हैं तो यस लिखेंगे, सभी इंडियन ही अप्लाई कर सकते हैं और कोई अप्लाई ही नहीं कर सकता। पॉइंट नंबर 8 की बात करें, रिलीजन में आप लिखेंगे यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी आपका है, और उसके आगे आप कास्ट में आपकी जो कास्ट है वो आप लिख देंगे। पॉइंट नंबर 9 के ऊपर रिजर्वेशन कैटेगरी के हिसाब से आपने बताना है कि आप किस कैटेगरी से हैं, एससी हैं, एसटी हैं या ओबीसी हैं। सपोज करो आप ओबीसी हैं तो ओबीसी के ऊपर टिक करेंगे, ई डब्ल्यू एस से हैं तो ई डब्ल्यू एस से करेंगे। तो और उस कैटेगरी का आपने सर्टिफिकेट भी जरूर लगाना है इस Application Form के। आइडेंटिफिकेशन मार्क आपने लिखना है। आइडेंटिफिकेशन मार्क होता है कोई भी पहचान चिन्ह जो विजिबल हो, जो दिखाई पड़ता हो आपके शरीर के ऊपर कोई पहचान का चिन्ह है, वो आपने यहाँ लिखना है। पॉइंट नंबर 11 के ऊपर और 12 के ऊपर आपने ब्लॉक लेटर्स में अपना एड्रेस लिखना है, जिसमें आपने अपना विलेज का नाम, पोस्ट ऑफिस, तहसील और डिस्ट्रिक्ट इत्यादि आपने यहाँ पूरा करके एड्रेस पूरा आपने कंप्लीट कर देना है। इसके बाद पॉइंट नंबर 13 की बात करें, पॉइंट नंबर 13 के ऊपर आपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन का विवरण देना है, जिसमें आपने जैसे 10वीं है या कोई 12वीं है या बीए का है, वो आपने किस बोर्ड से या किस यूनिवर्सिटी से पास की है, क्या आपने सब्जेक्ट पढ़े हैं, परसेंटेज आपकी क्या है रही है, वो सारी डिटेल आपने देनी है। पॉइंट नंबर 14 के ऊपर आपने एक्सपीरियंस की डिटेल देनी है, यदि आपके पास कोई एक्सपीरियंस है वो तो आप इसमें दे सकते हैं। इसके बाद है डिक्लेरेशन है। डिक्लेरेशन के बाद आपने अपने सिग्नेचर जरूर करने हैं। इस प्रकार से आप अपने सिग्नेचर करें और अपना पूरा नाम इस प्रकार से यहाँ लिखें, डेट लिखें जिस डेट को आप आवेदन कर रहे हैं और किस प्लेस से आपने आवेदन भेजा है वो आवेदन जरूर लिखें। इसके नीचे ऑफिस यूज़ ओनली के लिए ये चेकलिस्ट है। इस चेकलिस्ट को आपने टिक नहीं करना है, लेकिन ये डॉक्यूमेंट लिस्ट बढ़ाने के लिए आपको मदद देगी। इसमें आपने फोटोग्राफ जो पेस्ट करनी है वो गजटेड ऑफिसर से आपने इस Application Form के ऊपर पेस्ट करनी है, गजटेड ऑफिसर से अटेस्ट करवाकर पेस्ट करनी है। Application Form को कम्प्लीटली भरना है, कोई भी कॉलम आपने खाली नहीं छोड़ना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के सर्टिफिकेट आपने सेल्फ अटेस्टेड करके अटैच करने हैं। आपके पास यदि S C, S T, O B C या ई डब्ल्यू एस का कोई सर्टिफिकेट है वो आपने ज़रूर लगाना है। आइडेंटिफिकेशन जो क्लियरली विजिबल हो वो आपने ज़रूर लिखने हैं। Application Form का कोई भी कॉलम आपने खाली नहीं छोड़ना है। इस प्रकार आप इस आवेदन फार्म को भर सकते हैं और इस आवेदन को डाउनलोड करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इस प्रकार के भर्तियों के जो Latest Notification है उन सभी को जानने के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको इस प्रकार के भर्तियों के जो Latest Notification है वो सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको मिलते रहें। धन्यवाद।